Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ
ये बुलंदशहर ज़िले की पहली मीटिंग है और इससे ज़्यादा जो मीटिंग है जो पहले हैं वो और ज़िलों में और राज्यों में चल रही हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि हम यहाँ जो इकट्ठे हुए हैं वो इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि समस्या क्या है। तो अच्छी तरह से आप लोग जानते होंगे कि आपका पतन हो रहा है, जबकि आपके महापुरुष बहुत अच्छे हैं, जबकि आप पढ़ भी बहुत अच्छे रहे हैं, पहले से ज़्यादा पढ़ रहे हैं, पहले से ज़्यादा जानकार हो गए हैं, पहले से ज़्यादा जागरूक हो गए हैं, समझदार भी पहले से ज़्यादा हो गए हैं, समृद्ध भी पहले से ज़्यादा हैं और पतन भी पहले से ज़्यादा है। ऐसा होना नहीं चाहिए कि कोई व्यक्ति या कोई समुदाय या कुछ लोग या भारत के अधिकतर लोग पहले से ज़्यादा पढ़े हों, पहले से ज़्यादा समझदार हों, पहले से ज़्यादा जागरूक हों और पहले से ज़्यादा मिलने का सम्मेलन कर रहे हों और इतने सम्मेलन कर रहे हों कि दुनिया में उनसे ज़्यादा कहीं सम्मेलन ना होते हों। आज भी इस बुलंदशहर जैसी जगह के अंदर तीन कार्यक्रम, एक कार्यक्रम इधर एक दिल्ली के वकील साहब हैं, उन्होंने लगाया हुआ है, वो दिल्ली में बुद्ध विहारों में लगाते रहते हैं, और एक भगवान बुद्ध की मूर्ति का उद्घाटन है। तो ये एक कार्यक्रम ये है, क्योंकि जिले में सिलसिलेवार मीटिंग चल रही है तो आपको दरअसल यहाँ पूरी जानकारी दी जाएगी और एक तरफा जानकारी नहीं होगी। जैसा कि अधिकतर होता है कि एक आदमी, दो आदमी, तीन आदमी बोलेंगे, गला फाड़ेंगे, चिल्लाएंगे और जो उन्होंने कहीं से सुना है, रटा है, पढ़ा है, देखा है, समझा है, वो सब बता के आपको चले जाएंगे। और आप इतने सज्जन लोग हैं कि एक बार भी काउंटर क्वेश्चन नहीं करते, एक बार भी पलट के नहीं पूछते कि जो बताया है वो हमारे काम का है भी या नहीं, जो बता के जा रहे हो वो कहाँ से लाए, क्या चीज़ है, क्या फ़ायदा है इसका, क्या नुकसान है, बस सुन लिया। तो वो सारी जो चीज़ें हैं वो एक तरफा होती हैं। अधिकतर लोगों ने एक तरफा कार्यक्रम लगाते हैं। ये जो कार्यक्रम हैं जो चल रहे हैं समण संघ और we the people के, बहुत पुराने हैं। इसके जो फाउंडर हैं वो बुद्ध से भी पहले के लोग हैं। हमारे दादा, हमारे परदादा, हमारी दादी, हमारी परदादी, वो लोग इसके फाउंडर हैं, क्योंकि बुद्ध भी इस संघ में रहा करते थे जब वो खेतिया थे, जब वो खेत में हल चलाया करते थे और युवक थे, उस समय बुद्ध नहीं थे। तो संघ तब भी था, तब खाली संघ बोला करते थे। बाद में कुछ लोगों ने वहां से संघ सीखा और अपना संघ बना लिया।
और जब अपना संघ बना लिया, बहुत लोग आएंगे, बहुत लोग जाएंगे, सब यही बताएंगे कि आपको यहाँ बोर्ड डालना है, वहाँ डालना है, ये ताला है, ये चाबी है। मगर ताला चाबी भी खोलोगे, पैसे भी दोगे, संगठन भी बनाओगे, जैसे संगठन के नेता कहेंगे वैसे मानोगे, और फिर भी आपके बच्चों को कुछ नहीं मिलने वाला। और वही मरे हुए का मांस खाने की तैयारी है जो यहाँ से बाबा साहब ने उठाया था, और कोई रोजगार नहीं मिलने वाला, कोई काम नहीं मिलने वाला, और पिटाई होगी बहुत ज़बरदस्त, और पूरी नस्ल की नस्ल ख़त्म होगी। जो लोग ये सोचते हैं कि उनके पास पैसा है, जो लोग ये सोचते हैं कि उनके पास पेंशन है, जो लोग ये सोचते हैं कि उनके बहुत बढ़िया किराए आ रहे हैं, जो लोग ये सोचते हैं कि अब हमारा कुछ नहीं हो सकता, हम तो बहुत आगे बढ़ गए। samrat Ashok के ज़माने में हम राजा थे और सारी इंडस्ट्री हमारी थी, सारी फैक्ट्री हमारी थी, सारे खेत हमारे थे और हम ही राजा थे, और पढ़े लिखे भी हम थे और जानकार भी हम थे और समझदार भी हम थे, और हम सारे ख़त्म हो गए क्योंकि हमारा संघ ख़त्म हो गया, हमने साथ बैठना बंद कर दिया। इसलिए मेरे बोलने के बाद में आप जम के प्रश्न पूछना, जो आपके दिल में आए वो प्रश्न पूछना, सारे सवालों के जवाब लेके जाना, क्योंकि अगर बचना है तो आपको काम करना पड़ेगा और सही और सम्यक काम करना पड़ेगा, सम्यक काम करना पड़ेगा। आज तक जो आप काम कर रहे हैं वो असम्यक और असम्मा है। असम्यक अगर असम्मा ना होता और वो काम गलत ना होता तो परिणाम उसके ठीक आते, परिणाम अच्छे आते और हमारी अवनति की बजाय हमारी उन्नति होती। तो गलती कहाँ हुई है और दिक्कत कहाँ हुई है? क्योंकि हम लोगों ने जो भी लीडर आया, जो भी नेता आया, जो भी आके बैठ गया, जो भी मंच पर आया, हमने सबको माला पहनाई, सबको पैसा दिया, सबके साथ खड़े हुए हम, और सबने हमें विश्वास दिया कि आपका पतन नहीं होगा, आपको उन्नति मिलेगी, आपको सब चीज़ें मिलेंगी, आपके बच्चों को सारी चीज़ें मिलेंगी और ज़्यादा मिलेंगी। और रिजल्ट आपके सामने और हमारे सामने है कि सारी चीज़ें हाथ से चली गई। जिनके बच्चे क्लास वन अफसर थे उनके बच्चों को नौकरी नहीं है, जो बच्चे गांव में थे उनकी मजदूरी भी नहीं है, काम सारे लगभग ख़त्म है, काम मिलेंगे नहीं। तो ये इसलिए दिक्कत हो रही है क्योंकि हम अपने जो जानने वाले जो हमारे नेता लोग आते हैं, हम उनसे कभी पूछते नहीं, उनकी जो बात होती है उसको सच मान के उसको हाँ में हाँ मिला देते हैं। और वो जो नेता जो लोग हैं वो सारे के सारे संगठन लेके आते हैं। तो सबसे पहले ये समझें कि संगठन में और संघ में अंतर क्या है। जब तक आप ये नहीं समझेंगे क्योंकि संघ और संगठन में अंतर क्या है, तो आपको लगेगा कि आपने तो काम अच्छा किया है, फिर परिणाम उल्टे क्यों आ रहे हैं। दरअसल मनुस्मृति जो किताब है उसके अंदर राजा की चलती है, उसके अंदर जो प्रधान होता है वो राजा होता है, उसका एक प्रधानमंत्री होता है, एक उसका प्रधान जो सेनापति है, एक उसका प्रधान कोषाध्यक्ष होता है, और कुछ उसके मंत्री होते हैं, दरबारी होते हैं।
और उसमें सिर्फ राजा का आदेश चलता है, प्रजा का आदेश नहीं चलता। प्रजा को सिर्फ एक काम है कि प्रजा खेत में काम करे, मजदूरी करे और लगान दे, और प्रजा कोई भी फैसला अपने हक में राजा से नहीं करा सकती। राजा की मर्जी है प्रजा का गलत गला काट दे, राजा की मर्जी है जो चाहे वो करे। उसको बोलते हैं मनुस्मृति तंत्र, राजतंत्र या व्यक्तिवाद या प्रधानवाद। ये उस तरह के संगठनों की रचना है। ये संगठनों की रचना हमारी नहीं है दरअसल, क्योंकि राजतंत्र में राजा को फायदा होता है, प्रधान तंत्र में प्रधान को फायदा होता है, व्यक्ति के तंत्र में व्यक्ति को फायदा होता है, क्योंकि सुप्रीम व्यक्ति है। उसी संगठन की तरह सारे के सारे, उसी मनुस्मृति की तरह सारे संगठन बनाए गए। उस संगठन में एक प्रधान होता है, वो प्रधान ठीक ऐसे होता है जैसे राजा है। उसका एक महासचिव होता है, ठीक ऐसे होता है जैसे महामंत्री होता है। उसके कुछ दरबारी होते हैं, वैसे ही कुछ सचिव बनाए जाते हैं। उसका एक कैशियर होता है, वैसे ही यहाँ एक कैशियर बनता है। और उसमें उन पांच सात लोगों की चलती है, बाकी कहीं कोई वोट डालने का सिस्टम हमारे संगठनों में है नहीं। आपने जिन भी लोगों के साथ काम किया है, कभी उन्होंने आपकी मर्जी नहीं पूछी कि भाई हमें प्रधान बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए, आपका मत क्या है क्या नहीं है, कहीं कोई वोटिंग नहीं होती। और आपसे नहीं पूछा जाता कि जो संगठन बने हैं वो आपकी मर्जी से बने या ना बने। बस संगठन बनते हैं और आपको घोषणा हो जाती है कि ये हमने संगठन बना ली है, चाहे वो किसी भी प्रकार का हो, चाहे वो धम्म का हो, चाहे वो राजनीति का हो, चाहे लड़कों का दलबल हो, चाहे वो सरकारी कर्मचारियों के संगठन हो, और चाहे वो महिलाओं के संगठन हो, और चाहे वो सामाजिक संगठन हो। इसका क्या कारण है? इसका कारण यह है कि वो कुछ चार पांच लोग उसके स्वयं शंभू नेता होते हैं और वो हमसे कहते हैं कि देखो हम संकट में हैं, और जितने संकट उन्होंने आज तक बताए हैं आज तक कोई भी हल नहीं हुआ है। चाहे आरक्षण का मुद्दा है, जैसे जैसे संगठन बनते गए वो खत्म हो गया। चाहे वो निजीकरण का मुद्दा है, जैसे जैसे वो करते गए वैसे वैसे और ज़्यादा निजीकरण होता गया। चाहे वो एजुकेशन का मुद्दा है, जैसे जैसे उन्होंने फ्री और सार्वजनिक एजुकेशन मांगी, एजुकेशन ही महंगी हो गई, खत्म हो गई। यानी जितने भी समस्याओं के लिए संगठन बने, समस्या एक भी खत्म नहीं हुई। और लोगों ने कहा कि राजनीतिक ताले की चाबी ऐसा होता है, तो वो भी एक्सपेरिमेंट करके देख लिया, उससे भी बचा नहीं, चला ही गया, जाता चला गया, जाता चला गया, जाता चला गया, खत्म हो गया। तो समस्या जो आ रही है वो ये आ रही है कि संगठन का जो स्ट्रक्चर है वो मनुस्मृति पर आधारित है, तो लाभ मनुस्मृति के आधार पर मनु को होगा, आपको नहीं होगा। क्योंकि आपको बाबा साहब ने कहा था ऑर्गेनाइज। ऑर्गेनाइज का मतलब होता है संगठन में रहना, संघ में रहना, संगठन में नहीं रहना है। आपको बुद्ध ने कहा था संघे शक्ति, यानी संघ में शक्ति होती है। आपने संगठन में शक्ति ढूंढी, और संगठन भी अगर एक होता तो वो संघ कहलाता, मगर जब आप उनतीस लाख संगठन हैं भारत में, इकतीस लाख टोटल हैं, उनतीस लाख हमारे लोगों के हैं, जिसमें चार लाख एक्टिव हैं, चार लाख एक्टिव हैं, तो आप इतने ज़्यादा टुकड़ों में बटे हुए हो। और वो हमको कहते हैं कि देखो जातियों में नहीं टूटना आपने, जातियां जहर होती हैं। छह हज़ार सात सौ तैंतालीस जातियां हमारे लिए जहर हैं, और छह हज़ार सात सौ तैंतालीस जातियों को जोड़ने के लिए उनतीस लाख संगठन बने हुए हैं। अब दिक्कत कहाँ है? यानी आप उनतीस लाख संगठनों में टूटे हुए हो और छह हज़ार सात सौ तैंतालीस जातियों में टूटे हो, जबकि बाबा साहब जातियों को इकट्ठा करके गए थे। बाबा साहब ने S C S T O B C के नाम से जितना उनकी बस में था तीन बड़ी बड़ी पिटारी बना दी और कहा कि अब प्रबुद्ध भारत बना लेना, सवर्ण संघ बना लेना, जाओ, ये तीन मैंने इकट्ठे कर दिए, बाकी तुम्हारा काम है। और हमारे होनहार लोगों ने जातियों की पिटारी फिर खोल दी और हमको जाति पे गर्व करना सिखा दिया, और हम जाति जाति पे गर्व करके चिल्ला रहे हैं। हमने तो बाबा साहब के विचारों का कत्ल कर दिया, हमारे नेताओं ने कत्ल कर दिया। तो उनतीस लाख संगठनों के जो टुकड़े हैं वो और छह हज़ार सात सौ तैंतालीस जो जातियां हैं वो किस किस को आप समेटोगे और कैसे समेटोगे? छह हज़ार सात सौ तैंतालीस जातियां समेट लोगे तो उनतीस लाख संगठनों को कैसे इकट्ठा करोगे? और कमाल की बात तो यह है कि इस बुलंदशहर के अंदर पचासियों संगठन हैं, सैकड़ों संगठन हैं, धम्म के भी अलग हैं, हर जिले के बता रहा हूँ, बुलंदशहर को तो एक नाम दे रहा हूँ, धम्म के भी हैं, सरकारी कर्मचारी के भी अलग हैं, सामाजिक भी अलग हैं, छोटी मोटी समिति जो समितियाँ वो भी अलग अलग हैं, जो छोटे छोटे आर्थिक चल रहे हैं वो भी अलग हैं, मोहल्ले के अलग हैं, कॉलोनियों के अलग हैं, सब तरह के अलग हैं। ये स्थिति पूरे देश में है। तो यहाँ जब कार्यक्रम होता है या बाहर के लोग कार्यक्रम लगाने के लिए अलग अलग संगठन के आते हैं, जैसे सामाजिक संगठनों ने कहा जी कि हम राष्ट्रीय अधिवेशन लगा रहे हैं। अब राष्ट्रीय अधिवेशन लगेगा तो बुलंदशहर से सौ आदमी जाने राष्ट्रीय अधिवेशन में, और राष्ट्रीय अधिवेशनों की संख्या कितनी है? पचास है। तो हर एक जिले से दो दो आदमी जाएगा और वो यहाँ आके क्या कहेगा, मेरा संगठन बहुत बढ़िया, तेरा संगठन बेकार। मतलब वो जिले के सौ जो सही आदमी है वो आपस में लड़ रहे हैं, उनके पचास टुकड़े हो गए और वो एक दूसरे, मतलब संगठन वहाँ, नेता वहाँ, पैसे वो खा रहा है और लड़ाई यहाँ हो रही है, जिला हमारा खराब कर दिया। हम लोग आपस में बैठ ही नहीं रहे हैं और बैठने की सोच भी नहीं रहे हैं, क्योंकि हमने तो उनके तगमे लगा लिए, उनके झंडे लगा लिए और हम उनके क्या बोलते पैरोकार हो गए, उनके वकील हो गए और उनके लिए हमने शत्रुता मोल ले ली। और हम ये भूल गए कि बाबा साहब ने कब ये कहा था कि अलग अलग रहना, बाबा साहब ने कब ये कहा था कि तुम हजारों संगठन बनाना। एक लाइन दिखा दे कोई भी आदमी कि बाबा साहब ने कभी ये कहा हो कि तुम्हें बहुत सारे संगठन बनाने हैं। एक सेंटेंस दिखा दो बाबा साहब का, कभी कभी बाबा साहब ने ये कहा हो कि आपको बहुत सारे संगठन बनाने हैं। बाबा साहब ने तो ऑर्गेनाइज वर्ड कहा था, आपने उसको संगठन बना दिया। उन्होंने तो संघ कहा था, आपको अंग्रेजी समझ में नहीं आई, आपने ऑर्गेनाइज का संगठन बना दिया, आपने ऑर्गेनाइज का इंस्टीट्यूशन बना दिया। इंस्टीट्यूशन तो बहुत सारे होते हैं। तो ये जो तकलीफ़ और ये जो परेशानी है, उससे हुआ ये कि हम अलग अलग संगठनों में आपस में एक दूसरे के शत्रु हुए पड़े हैं, शत्रु।
हर जिले की कहानी है, हर गांव की कहानी है, हर कस्बे की कहानी है, हर स्टेट की कहानी है। और इसका ज़्यादा बड़ा उदाहरण अगर आपने देखना हो तो नौ अक्टूबर को साहब काशीराम का परिनिर्वाण दिवस था, परिनिर्वाण हुए थे उस दिन। और लखनऊ में दो रैली हुई, सबको पता है। और दोनों रैली किसकी हुई? साहब काशीराम जी के परिनिर्वाण की हुई। और दोनों लोग, दोनों रैलियों में लोग कौन थे? हमारे लोग थे। और नेता कौन थे? हमारे समाज के नेता थे। और मुद्दा क्या था? साहब की परिनिर्वाण का दिवस मना रहे हैं। अरे तुम साहब की बेइज्जती कर रहे हो या परिनिर्वाण दिवस मना रहे हो? साहब के बहुजनों के टुकड़े दो करके तुम वहां क्या क्या मैसेज दे रहे हो साहब को और क्या इज्जत कर रहे हो? मगर इसको हमारे लोग सोचते नहीं है, क्योंकि वो सोचना चाहते हैं, उनको सोचने नहीं दिया जाता, उनकी बुद्धि बंद कर रखी है। आपको मैं प्रधान बना देता हूँ, आपको जनरल सेक्रेटरी बना देता हूँ, आपको सचिव बना देता हूँ, आपको फलाना बना देता हूँ, आप मेरे खिबे में अंदर आ जाओ। दूसरा वाला कहता है आपको मैं, उसने नहीं बनाया, आपको मैं बनाता हूँ, आपको मैं बनाता हूँ। वो कुछ ना कुछ बनाते हैं। क्या बनाते हैं? मूर्ख बनाते हैं। प्रधान नहीं बनाते, सचिव नहीं बनाते, वो बेवकूफ़ बनाते हैं, मूर्ख बनाते हैं, हमारे टुकड़े करते हैं। तो वहां जब दो रैलियां हुई तो वो क्या सिखाते हैं? हमारा दुश्मन वो है, हमारा दुश्मन वो है, हमारा दुश्मन वो है। और समझदार आदमी क्या कहता है? ये एक दूसरे के दुश्मन है, क्योंकि ये समाज को तोड़ने वाले समाज को तोड़क हैं, ये ये संघ के दुश्मन हैं, ये ये महापुरुषों के कातिल हैं, ये बाबा साहब के गद्दार हैं ये लोग, क्योंकि ये अपने ही समाज के दो टुकड़े करके बैठे हुए हैं। और समाज मजे से जय जयकार कर रहा है, समाज को अकल ही नहीं है, वो अपनी मौत की जय जयकार कर रहा है। अरे भाई, ये नेता जो यूं कहता है तुमको कि संगठित रहो, संगठित, ये तो कहता है। एक भी नेता ऐसा नहीं है जो ये कहता हो कि अलग रहो, अलग रहो, अलग रहो, कोई कहता है? सारे नेता कहते हैं इकट्ठे हो जाओ, ये तो कहता नेता आगे इकट्ठे हो जाओ। अरे तो भाई तू ये क्यों नहीं कहता कि सबको इकट्ठा होना है, और तू अलग अलग कर रहा है तो तू क्यों नहीं इकट्ठा होता? वो नेता कभी इकट्ठे नहीं होते। अरे हम पागल हैं क्या? हमको ही कहोगे इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, अपने आप को नहीं कहोगे इकट्ठे हो जाओ? तुम वहां से खुदा के घर से आए हुए हो क्या? तुम पे मोहर लगी हुई है? तुम्हें बाबा साहब ने कोई सर्टिफिकेट दे रखा है कि तुम सबको इकट्ठा करोगे और तुम इकट्ठा नहीं होगे? तो गलती उनकी नहीं है, वो कहते हैं हमारे सामने तो बेवकूफ़ बैठे हुए हैं, इनको हम खूब लड़ाते हैं और ये लड़ते हैं, तो इनको कोई और लड़ाए तो हम ही लड़ा लेते हैं, तो क्यों बैठे हुए हैं? बस पैसा बड़ा मोटा आता है, पैसा बड़ा, ये दिक्कत क्या है? पैसे की बड़ी दिक्कत है, पैसा बड़ा मोटा आता है, रसीद बुक लेके हर एक नेता बैठ जाता है। संगठन खुलने का एक प्राइम जो कारण है वो पैसा है। और हम बाबा साहब के और बुद्ध के और ज्योतिबा फुले के और साहब काशीराम के नाम पर नौछावर हो जाते हैं। हमें सिखाया जाता है कि पे बैक करना है। बाबा साहब ने कहा है पाँच परसेंट पैसा हमें अपनी सैलरी का देना है, पाँच पाँच परसेंट देना है, बीसवां हिस्सा देना है, तो भैया ले जाओ। बाबा साहब का एक पोता आता है वो भी ले जाओ, बाबा साहब का दूसरा पोता आता है वो भी ले जाओ, बाबा साहब का कोई तीसरा पोता आता है वो भी ले जाओ। भैया हमें तो बाबा साहब के ऋणी हैं, हम तो हमें तो ऋण चुकाना, ये लो पैसा देकर जान छूटती है तो बहुत अच्छी बात है। हम क्यों पूछें कि तुम हमारे टुकड़े कर रहे हो या इकट्ठे करने आए हो?
जो आदमी महाराष्ट्र में नहीं चलता, जो आदमी केरल में नहीं चलता, वो इधर आके कहता है कि देखो मैं बाबा साहब को, तो बाबा साहब के नाम पर दे देते हैं। कोई बाबा साहब का फोटो लगाता है उसकी पर्ची पे पैसा दे देते हैं। हम पूछते नहीं हम कि तुम हमारे टुकड़े कर रहे हो या हमें इकट्ठा कर रहे हो, क्या कर रहे हो हमारा। तो जो जब रोहित वेमुला मरता है, कहाँ मरता है? हैदराबाद के अंदर। तो यहाँ BAMCEF के चार धड़े जंतर मंतर, क्योंकि दिल्ली का हमें सब पता रहता है, एक संडे को चार धड़े बैठ के और रोहित वेमुला का एक हाथ में फोटो लेके और पतराम सिंह जी दूसरे हाथ में बाबा साहब का फोटो लेके चारों कोनों में बैठे हुए वहाँ। तो मैंने होम मिनिस्ट्री में फ़ोन लगाया, मैंने कहा भाई इनका कोई ज्ञापन वगैरह आया? कह रहे जी हम तो चाय पी रहे हैं, मिठाई खा रहे हैं, इनका कौन ज्ञापन आएगा, ऐसे ज्ञापन तो बहुत आते हैं, कूड़े में चले जाते हैं। मैंने कहा यार ऐसा क्यों कह रहे हो भाई, अभी तो संविधान जीवित है। कह रहा कहना क्या है, ये रोहित वेमुला को मार रहे हैं या उसका प्रोटेस्ट कर रहे हैं? इस सरकार को समझ में आता है कि रोहित वेमुला की मौत के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट हो रहा है और चार लोग अलग अलग कर रहे हैं, चारों अलग टुकड़े में, ये क्या बिगाड़ लेंगे सरकार का? सरकार क्यों डरे इनसे? कौन सुनेगा इनकी? जब तुम्हारे अंदर इतनी अक्ल नहीं है कि तुमको मौत में भी इकट्ठा होना चाहिए तो तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, फिर तो तुम्हें मरना चाहिए। तो बाबा साहब का जो मरण दिन आता है, तो बाबा साहब के मरण दिन पे आपने जो छह दिसंबर आने वाला है अभी, कभी सारे नेताओं को, चाहे वो धम्मिक हैं, धम्मिक की बात कर रहा हूं, बुद्ध तो एक ही है, एक ही है बुद्ध, एक एक भिक्खू ने अलग मठ बना रखा है, दूसरे ने अलग बना रखा है, तीसरे ने अलग बना रखा है, चौथे ने अलग बना रखा है, एक ने भारतीय बौद्ध महासभा बना रखी है, दूसरे ने एक भारतीय बौद्ध महासभा बना रखी है, तीसरे ने एक बना रखी है। बस तुमने कितने कत्ल कर रखे हैं बुद्ध के, कितने टुकड़े करोगे बुद्ध के? और बुद्ध के टुकड़े करने वालों की तो बात छोड़ो, सबसे बड़े बेवकूफ़ तो हमें कि हम कितने टुकड़े करवाएंगे। हम बोलते क्यों नहीं उनको कि भाई तुम अलग अलग क्यों हो? धम्मों में भी अलग अलग हैं। कोई पचास बुद्ध है क्या? एक बुद्ध है, सम्यक संबुद्ध एक है, गौतम बुद्ध एक है, उन्हीं के सब अनुयायी हैं, उनके भी टुकड़े। पर राजनीति में तो एक बार को समझ में आती है कि तुमको पैसा चाहिए, पोस्ट चाहिए, तुमको अलग अलग जाना है, पर धम्म में क्या करोगे? और सामाजिक टुकड़े किस बात के? हर हर व्यक्ति उन्हीं महापुरुष का फोटो लगाएगा और एक ही बात करेगा, सबको इकट्ठा होना है, और एक ही दुश्मन की बात करेगा। अरे जब तुम आपस में दुश्मन हो, तुमको समझ में नहीं आती तो तुम दुश्मन से क्या लड़ोगे? तुम तो हमारा पैसा, टाइम और टैलेंट बर्बाद कर रहे हो, हमको तो खत्म कर रहे हो। तुमने खत्म कर दिया हमको भाई, खत्म कर दिया। कोई सा अधिकार बचा हो जो बाबा साहब लेके आए हो तो बता दो, संविधान बता दो, हमारे बच्चों की नौकरी बची हो वो बता दो, हमारे खेत खलिहान बचे हो वो बता दो, हमारी इज्जत बची हो वो बता दो, हमें कोई भरोसा हो इस बात का कि हम हम आगे जाके बचेंगे वो बता दो। ये कुछ पेंशनर लोग बचे हुए हैं, इनकी पेंशन खत्म है, उसके बाद बच्चे क्या करने वाले हैं? कुछ नहीं। और पेंशन भी रिस्ट्रिक्ट होने वाली है, दस हज़ार पे आके रुकेगी, बस खाने पीने के लिए दस हज़ार मिलेगा, उसके बाद छुट्टी हो जाएगी। वो भी एक ऑर्डर आएगा ऑर्डिनेंस, वो भी खत्म हो जाएगी। और अब सरकारी डिपार्टमेंट है नहीं, आरक्षण तो है, आरक्षण तो रहेगा, तेल तो आपको मिलेगा, मगर कटोरा खत्म है, कटोरा ही नहीं है तो तेल कायम डालोगे, काय में लोगे आरक्षण? जब आरक्षण वाली नौकरियां नहीं है, आरक्षण वाली जगह नहीं है, आरक्षण वाले डिपार्टमेंट बिक गए, प्राइवेट हो गए, तो वो तो प्राइवेट में तो आरक्षण लागू है नहीं, क्योंकि हमारे नेताओं ने प्राइवेट सेक्टर में आरक्षण लागू करने के लिए बड़ी बड़ी रैलियां की और हमने बड़ा पैसा दिया, मगर वो इकट्ठे नहीं हुए। अगर वो इकट्ठे हो जाते तो कुछ जाता ही नहीं।
क्योंकि इकट्ठे होने की कला सीखी नहीं उन्होंने, और खुद कहते रहते हैं इकट्ठा होना है, इकट्ठा होना है, इकट्ठा होना है, इकट्ठा होना है। मतलब हर व्यक्ति आके ये कहेगा इकट्ठा होना है, इकट्ठा होना है। अरे भाई तू कब इकट्ठा होगा? हमें कहता रहेगा, हम ही बावले हैं क्या, हम ही पागल हैं क्या? इसलिए ये बात आपको बोलनी पड़ेगी और समझनी पड़ेगी। इसको वन साइडेड कन्वर्स कन्वर्सेशन मत करो। इसको एक तरफ से आया और बोल के चला गया, उसको बोलो कि तू क्यों नहीं इकट्ठा होता भाई। लोगों को पैसा देना पूरी तरह से बंद कर दो कि भाई जब तक इकट्ठे नहीं होंगे हम पैसा नहीं देंगे, चाहे कुछ हो जाए। पहले इकट्ठे हो गया, बाबा साहब ने कहा इकट्ठे हो गया हो, या तो हमें कह दे कि इकट्ठा होना खराब है, और अगर ये कह दे कि इकट्ठा होना खराब है तो, तो फिर भाग जाए यहाँ से, और जब इकट्ठा होना ठीक है तो इकट्ठा हो गया पहले, उसके बाद बात करना। तो पैसे की जरूरत नहीं है। क्या जरूरत है पैसे की? रामलीला मैदान में रैलियाँ होती हैं, हमने भी रैलियाँ की हैं, हम पीछे रहते थे, देखते रहते थे। रामलीला मैदान जो आता है वो दस हज़ार रुपये में बुक होता था उस समय, और उस पर पंद्रह हज़ार रुपये का वो लगती थी साउंड का सिस्टम। इधर आ जाओ, इधर इधर आ जाओ, इधर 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 आ जाओ। पंद्रह हज़ार रुपये का उसमें सिस्टम लगता था, साउंड का सिस्टम। और वहाँ टेंट लगता नहीं, क्योंकि वो नवंबर में और दिसंबर में ठंड में करते थे तो धूप अच्छी लगती थी, इसलिए टेंट का पैसा सारा बचता था। और लोग जो आते थे वो अपने पैसे से आते थे, उनका अपना पैसा होता था, लोग अपने पैसे से आते थे, अपने किराए से आते थे। तो भाई ये जो करोड़ों रुपए का चंदा इकट्ठा होता था उसका क्या काम है? वो पैसा किस काम का है? जब लोग अपने किराए से आ रहे हैं, अपनी बस करके आ रहे हैं, खाना तुम देते नहीं, वहाँ पर पैसा खर्च होता नहीं, सारा मिला के एक लाख रुपया खर्च नहीं होता एक रैली के अंदर, और करोड़ रुपया किस बात का इकट्ठा कर लेते हो, किस बात का पैसा है? आज यहाँ मीटिंग हो रही है और इस मीटिंग के नाम पे हम उघाई करना शुरू कर दें कि मीटिंग करनी, मीटिंग में क्या खर्चा होना है इस मीटिंग में, खाना आप अपना लेके आ रहे हो, खाने का खर्चा है नहीं, और ये जो जगह है ये समाज की जगह है, इसका कोई खर्चा है नहीं। दो चार हज़ार का टेंट का है, तो ये चार यहाँ जिम्मेदार लोग हैं, स्पोक हैं, एक डॉक्टर कंचन लता है, एक डॉक्टर यूबी सिंह है, एक धर्मेंद्र सिंह है, एक उनकी वाइफ हैं अनीता सिंह, एक नंदन जी हैं। ये पांच स्पोक हैं अभी यहाँ पे, जो पांच ही स्पोक हैं जो we the people के हैं, इन लोगों ने मिलकर ये किया है। मुरादाबाद के हमारे प्रकाश सिंह जी आए, इनके यहाँ पे लगभग सौ के लोग स्पोक हैं, जिन्होंने अभी साढ़े तीन सौ लोगों की मीटिंग की। उन्होंने काम काम बांट लिए, दो दो सौ चार चार सौ रुपये उन्होंने इकट्ठे करके छोटा मोटा इंतजाम कर लिया, कोई पैसा इकट्ठा नहीं, हाथ के हाथ वो काम खत्म हो गया। वो पैसे की जरूरत है कहाँ? और थोड़ा बहुत खाना तो अपना साथ लेके आ ही सकता है आदमी, बैठने की जगह मिल जाती है। तो जो लाखों करोड़ रुपया हमारा जा रहा है और लाखों करोड़ रुपया जो बर्बाद हो रहा है वो सब उनकी जेब में जा रहा है। झगड़े की जड़ है और यही संगठन बनने की जड़ है। बड़े आमदनी है इसके अंदर, कोई रोजगार ना हो तो आप एक संगठन खोल के और लोगों को धमकाना शुरू कर दो, तेरा आरक्षण जा रहा है, तेरी प्राइवेट में नौकरी जा रही है, अब क्या होगा समाज में, अब तो सब चला गया, कुछ नहीं बचेगा, ये करना है, एजिटेशन करना है, ये करना है, वो करना है। हजारों एजिटेशन होते हैं हमारे, हजारों रैलियां होती हैं, होता कुछ नहीं है, कुछ नहीं होता। इसलिए ये बात पूरी तरह से अच्छी तरह से इस बात को समझ लें कि हमारे नुकसान का जो कारण है वो सारे के सारे लीडर हैं, सारे के सारे नेता हैं, जिन नेताओं ने खुद इकट्ठा नहीं होते और हमको बार बार कहते हैं इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ।
तो जो आपको ये कहे कि मैं इकट्ठा नहीं होता तुम इकट्ठे हो जाओ, वो बाबा साहब का गद्दार है।
Dhammam saranam gacchami.
Buddham saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Buddham saranam gacchami.
Dutiyampi Buddham saranam gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Sadhu sadhu.